औरेंज मोहितों बनाने के लिए मैंने औरेंज के पल्प को ले लिया है औरेंज का जूस है आप किसी भी ब्रैंड का ले सकते हैं अज्क सकते नीबू को मैंने चौप कर लिया है पुदीने के पत्ते है और चीनी का पॉड़र है सुगर को मैंने मिक्सी मे ग्रांड कर लिया था यह काला नमक है और आइस है क्योप्स है अब हम सबसे बेहने ग्लास में निम्बू डालेंगे, चौप किया हुआ, पुदीने के पत्ते डालेंगे, औरेंज के पल्प डाल देंगे, सुगर पॉडर एक चमच के करीब हम डालेंगे, अगर आपको ज्यादा मीठा पसंद है तो ज्यादा भी थोड़ा डाल सकते है, पर जूस में भी रहता है सुगर, इसलिए मैं सजेच्ट करूँगी कि आप कम ही डाले, थोड़ा सा काला नमक डाल देंगे, और इसके बाद हम इस तरह से मडल करेंगे, अच्छे से इसका रस आ जाए निकल जाए पूरी तरह से पुदीने के, पत्ते के, नीम्बू के और और ओरेंज के, इतना हम करेंगे, अब हम इसमें आइस के क्यूब्स डालेंगे, आदा ग्लास भरने तक हम इसमें ओरेंज का जूस डालेंगे, और फिर इसके उपर से हम सोडा डाल देंगे, बीच में हम गार्णिश करने के लिए नीम्बू का डाल देंगे इस तरह से, और फिर इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे, हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है अब लास्ट में हम इसमें और इन से इस तरह से गानिश कर देंगे अब देख सकते हैं कितना बड़िया और कितना रिफ्रेशिंग है ये तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी किसा ऑफ तक ये बाइब बाइब एक